दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं गूगल एडसेंस में अपना पर्सनल सेटिंग कैसे करते हैं। दोस्तों यह नए यूट्यूबर को जानना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि यह सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, क्रोम पे क्लिक करना होगा और यहाँ लिखना होगा Google Google AdSense, Google Adsense dot in, Google Adsense dot in और यहाँ से आपको सर्च कर लेना होगा। नीचे आपको यहाँ एरो का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से आपको सर्च कर लेना है। उसके बाद यहाँ जो नी, नीचे आपको शो करेगा गूगल एडसेंस, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, गूगल एडसेंस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से जो है पेज ओपन होगा, थोड़ा सा समय लेता है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, पेज ओपन होगा। और यहाँ से जो है पेज ओपन होने के बाद जो है यहाँ आपका टैब ओपन हो जाएगा। देखिए अब यहाँ जो है आपको यहाँ थ्री लाइन पे क्लिक करना है। थ्री लाइन पे जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद जो है यहाँ आपको क्लिक करना है अकाउंट पे। अकाउंट पे जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ जो है आपको क्लिक करना है अकाउंट इंफॉर्मेशन के नीचे है पर्सनल सेटिंग्स, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपका जो है पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ देखिए यहाँ से आपका पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ आपको शो करेगा लॉगिन ईमेल। और यहाँ देखिए यहाँ क्या करना है आपको, अगर आप चाहते हैं इसका पासवर्ड चेंज करना, edit password in Google account, अगर गूगल अकाउंट में अपना पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ क्या करना है आपको, कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आपको यहाँ अपना नेम फिलअप कर लेना है। चलिए मैं अपना नेम यहाँ फिलअप कर लेता हूँ। यहाँ निशांत, निशांत सिंह और लास्ट नेम में जो है अपना टाइटल यहाँ आपको दे देना है, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम इस तरह से आपको फिलअप कर लेना है। उसके बाद जो है यहाँ शो कर रहा है देखिए use login email, use login email. तो यहाँ जो है मेरा ईमेल है। अगर आप चाहते हैं ईमेल दूसरा यहाँ ईमेल आपको अगर डालना है या यूज करना चाहते हैं तो यहाँ आप दे सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ कॉन्टैक्ट फ़ोन है, ऑप्शनल है, अगर आप चाहते हैं तो दे भी सकते हैं या नहीं भी दे सकते हैं। अच्छा रहेगा कि इसमें आप अपडेट कर दीजिए अपना मोबाइल नंबर भी। उसके बाद जो है नीचे यहाँ शो कर रहा है अकाउंट अपडेट्स, यहाँ जितना भी एरो का निशान है इस पर क्लिक है, ये सब ऐसे ही आपको रखना है। उसके बाद जो है नीचे सेव का ऑप्शन है, यहाँ सेव के ऑप्शन पे आपको क्लिक करके यहाँ से आपको सेव कर लेना है। तो दोस्तों इस तरह से अपना जो है गूगल एडसेंस में पर्सनल सेटिंग करते हैं।